हेलो दोस्तों, आज मैं आपको SSC GD का जो रिजल्ट है उसका डिले के प्रमुख कारण बताने वाला हूँ। जितने भी SSC GD का जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया है उन सभी छात्रों के लिए, चाहे आपके कितने ही मार्क्स बने हो। तो सबसे पहले उन छात्रों को बता देना चाहता हूँ, जितने भी छात्र हैं सारे के सारे S S C C H S L का फॉर्म निकला हुआ है अभी, और उसके बाद S S just S S C M T S का फॉर्म निकलेगा। तो ये ज़रूर अप्लाई करें, चाहे आपका कितना ही मार्क्स बन रहे हो, ज़्यादा बन रहे हो, कम बन रहे हो। एसएससी का एग्ज़ाम पैटर्न सारों में क्या सेम रहता है, और उसमें क्या था, हिंदी था और इसमें इंग्लिश है, बस इतना ही डिफरेंस है और कोई डिफरेंस नहीं है। आप ज़रूर फॉर्म अप्लाई कीजिएगा। और अगर आप बेस्ट मॉक टेस्ट देना चाहते हो तो pariksya app का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। अगर उसमें मेरा कूपन कोड आप यूज़ करोगे तो आपको 50% डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये मेरा कूपन कोड दे रखा है S S C H S L exam के लिए। और कोर्स भी कोई परचेज करना चाहते हो तो उसमें भी आपको 50% डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अब मैं बता देना चाहता हूँ उन सभी स्टूडेंट का जो रिजल्ट का वेट कर रहे हो। देखिए, एसएससी ने जो SSC GD है 15 अप्रैल को रिजल्ट आएगा, और इसके इतना दूर देने के दो प्रमुख कारण हैं। एक तो एसएससी खुद ही क्या चल रहा है, डिले में चल रहा है, क्योंकि एसएससी एमटीएस का रिजल्ट भी लेट हुआ है, वो जो कि दिसंबर में ही आ जाना चाहिए था, दिसंबर जनवरी में, तो वो भी लेट हुआ है। और तो एमटीएस से रिजल्ट से पहले तो जीडी का रिजल्ट देने से रहे, क्योंकि एसएससी सीक्वेंस में चल रहा है। और दूसरा प्रमुख कारण क्या है, वैकेंसी वाला। जो वैकेंसी SSC GD में वैकेंसी है, सीआरपीएफ की वैकेंसी वगैरह इसमें जीरो वगैरह जीरो वैकेंसी थी, तो वैकेंसी भी इंक्लूड होगा इसमें। तो देखिए, जो डेट दी है 15 अप्रैल, तो ये मान के मत चलिए कि आपको फिक्स इसी डेट को आने वाला है SSC GD का रिजल्ट, इससे पहले भी आ सकता है, क्योंकि ऐसा भी बहुत बार हुआ है। जैसे एसएससी जो सीजीएल का था, सीजीएल में भी एसएससी ने नोटिस डाला था कि 31 दिसंबर को रिजल्ट आएगा, लेकिन रिजल्ट आ गया 20 दिन पहले ही। तो ये तो देखो इसलिए दिया है एसएससी ने ताकि छात्र हो हल्ला ना मचाए। जैसे अभी जो रिजल्ट डिले में चल रहा है, रेलवे ग्रुप डी हो, एयरफोर्स का हो, तो छात्र क्या कर रहे हैं, वो हैशटैग लगा कैंपेन चला रहे हैं। तो वैसा हो हल्ला SSC GD के लिए ना हो, क्योंकि फॉर्म फॉर्म अप्लाई करने वाले बहुत सारे स्टूडेंट हैं। जैसे आपको एक डेट बता दिया फिक्स, इस डेट को रिजल्ट आएगा, तो आप शांत बैठे हो, आपके मन में है ठीक है इस डेट को फिक्स रिजल्ट आ जाएगा, और अभी तक कोई ना तो नोटिस देते ना रिजल्ट देते, तो क्या छात्र हो वाला करने लग जाते हैं, कब आएगा रिजल्ट, कब आएगा रिजल्ट। अभी तक पूरे यूट्यूब में ये ये चला जाता है। और सबका अनुमान यही था कि फरवरी में तो आ ही जाएगा रिजल्ट, पंद्रह फरवरी तक, बारह फरवरी तक, मैंने भी कहा था आ जाए आ जाना चाहिए था, बाकी नहीं आया क्योंकि एसएससी खुद ही डिले में चल रहा है। एमटीएस का रिजल्ट अट्ठाईस फरवरी को इस बार आने वाला है, और जिन छात्रों को देखिए कम नंबर बने हैं ना एस एस जी डी में तो एम टी एस का फॉर्म अप्लाई कर देना। S S C M T S tenth level का ही है, वो टेंथ पास जिसने कर रखा है वो ये फॉर्म अप्लाई कर सकता है। सिलेबस वगैरह सब कुछ सेम है इसमें, और डेढ़ घंटा इसमें मिलता है, डेढ़ घंटा एस एस जी डी मिलता है। लेकिन इसमें क्या है कि S S C C G L वाले स्टूडेंट भी बैठते हैं, सारे के सारे थोड़ा टफ होता है, कट ऑफ थोड़ा हाई जाता है, इसलिए आपको मिनिमम दस घंटा तो पढ़ना ही पड़ेगा। तो रिजल्ट डिले का मेन प्रमुख कारण एक तो यही था जो एसएससी का रिजल्ट डिले में चल रहा है, पिछले वाले भी एसएससी एमटीएस का हो गया वो तो। और दूसरा प्रमुख कारण ये है कि एसएससी इसमें सीआरपीएफ की वैकेंसी हो चाहे और किसी की वैकेंसी हो, इंक्लूड ज़रूर करेगा। मान के चलिए आप 90% चांस वैकेंसी इंक्लूड का है, क्योंकि पच्चीस हज़ार वैकेंसी नहीं रहने वाला है इतना कम। और जो नोटिस आया था 2022 में न्यू वैकेंसी आएगी, 2022 में एसएसजीडी की न्यू वैकेंसी आएगी। तो अब कुछ छात्र ये भी बोलेंगे कि 2022 में न्यू नोटिफिकेशन तो आ जाएगा एसएससी, तो इसमें इंक्लूड करने की क्या ज़रूरत है। देखो एसएससी ने कहा है, अपने कैलेंडर में कहा है 2022 में न्यू वैकेंसी आएगा। अब ये ये वैकेंसी जब तक फिल नहीं होगी तब तक तो ना तो फिल मतलब जैसे रिजल्ट आ गया, फिजिकल की तैयारी हो गई, उसके बाद न्यू नोटिस जारी करेगा एसएसजीडी का, उससे पहले नहीं करने वाला है। तो ये ये भी फिक्स नहीं है कि 2022 में दे दिया ना इस तारीख को तो इस तारीख को 100% श्योर एसएसजीडी का वैकेंसी आएगा, नहीं आएगा। एस ए, ये डिले में होगी ये वैकेंसी भी। क्यों? क्योंकि ये जो है 2021 वाली एसएसजीडी ये भी डिले में चल रही है, तो उसकी फिक्स डेट कैसे दे देंगे। तो ये सब अच्छे से प्रोसेस कंप्लीट होगा तब न्यू वैकेंसी देगा। इसी में वैकेंसी इंक्लूड होने वाली है सीआरपीएफ की, और सीआरपीएफ का अलग नोटिफिकेशन नहीं दे सकते क्योंकि इतना बड़े लेवल पे एग्ज़ाम करवाना आसान नहीं होता है। ये एग्ज़ाम होया हुआ है, इसी में दे देंगे वैकेंसी बस, क्योंकि प्रोसेस सारा का सारा सिंपल है। रही बात पोस्ट फिल करने की, क्योंकि आपने पोस्ट वगैरह वो डाला नहीं होगा, पोस्ट कोड कौन सी पोस्ट फिल करना है, तो उसके लिए एसएससी का ये काम थोड़ा ज़्यादा कठिन काम नहीं है। इसमें क्या है, एक ऑप्शन निकाल देंगे या आपको उसके बाद कोड फिल करना होगा, ए बी सी डी जो भी आपको पोस्ट फिल की दोबारा निकाल देंगे, वैसा हो जाएगा। तो ये दूसरा रीज़न है, वैकेंसी इंक्लूड होगा, 90% चांस है वैकेंसी इंक्लूड होगा। तो डीमोटिवेट नहीं होना, एकदम फुल कॉन्फिडेंस में फिजिकल की तैयारी करते रहिएगा। साथ ही साथ में S S C H S L, S S C M T S इनका भी तैयारी एकदम अच्छे से करते रहिएगा। और देखिए जी डी वाले सी जी एल के लिए तो शायद इतना एज नहीं होगा उनका, बाकी जैसे पहले से सी जी एल निकला, उसके बाद सी एच एस एल, उसके बाद एम टी एस। तो कैंडिडेट के साथ होता क्या है कि एकदम अच्छा सी जी एल की तैयारी करते हैं, फिर चलो मान लिया उनका नहीं हुआ तो C H S L, C H S L में नहीं होता है, एम टी एस में ज़रूर हो जाता है, अच्छी तैयारी करता है तो। ये वैकेंसी क्या है, अब ये एस एस सी सीक्वेंस में पहले सी जी एल की आई थी, अब सी एच एस एल की आई थी, अब एम टी एस की आई थी। तो तैयारी करते रहिए। और सी एच एस एल के लिए बता दिया मैंने, बेस्ट प्रिपरेशन कीजिए, मॉक टेस्ट ज़रूर लगाइएगा, मैंने दे दिया है मॉक टेस्ट, आप अगर ख़रीदना चाहते हो तो 50% डिस्काउंट हो जाएगा। ये दे रखा है आपको कोड, तो मेरा कोड यूज़ करोगे आपको 50% डिस्काउंट मिल जाएगा। Okay, thank you, bye bye.